भारत में रेल परिवहन यात्रा का एक सुविधाजनक और सस्ता साधन है जिसका आनंद प्रतिदिन लाखों लोग उठाते हैं।
यात्रियों के लिए सुगम और परेशानी मुक्त यात्रा करने के लिए भारतीय रेलवे ने रेल अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के तहत नियम और विनियमों का एक सेट स्थापित किया है। इन नियमों को नहीं मानने पर जुर्माना या यहाँ तक कि जेल भी हो सकती है। यह वीडियो उन साथियों के लिए है जो train में सुरक्षित और सुखद और आरामदायक यात्रा करना चाहते हैं।
कौन कौन सा सामान train में नहीं ले जा सकते?
यात्रियों की सुरक्षा के लिए train में कुछ खतरनाक सामग्री और वस्तुएं ले जाने पर प्रतिबंध किया गया है। पेट्रोल, डीजल और मिट्टी का तेल जैसे ज्वलनशील पदार्थ, साथ ही विस्फोटक, आतिशबाजी और अग्नि अस्त्र जैसी वस्तुएं सख्त वर्जित है। इसके अलावा train के डिब्बे में और स्टेशन के अंदर धूम्रपान करना और आग लगने का कारण बनने वाली किसी भी पदार्थ को train में ले जाने पर प्रतिबंध किया गया है या फिर train के स्टेशन पर करना प्रतिबंध बताया गया है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको जुर्माना भी देना पड़ेगा और हो सकता है आपको जेल भी हो जाए।
सामान की लिमिट।
एक यात्री लिमिटेड सामान अपने साथ फ्री में ले जा सकता है। निर्धारित सीमा से अगर लिमिटेड से ज़्यादा अगर वह अपने साथ सामान लेके जाता है तो उसके लिए उसको पैसा देना पड़ेगा। असुविधा और अतिरिक्त लागत से बचने के लिए सामान के नियमों को पालन भी करना होगा।
Animals lover.
पालतू जानवर कई लोगों के लिए प्रिय साथी होते हैं, लेकिन सभी प्रकार के जानवरों को train में ले जाने पर अनुमति नहीं है। कुत्तों को किसी भी स्थिति में sleeper AC coach second class के अंदर ले जाने की अनुमति नहीं है। पकड़े जाने पर यात्रियों को जुर्माना, train से निकाला भी जा सकता है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान ज़रूर रखना है कि कुत्तों को लेके या डॉग्स को लेके अपने साथ train में यात्रा ना करें। अगर आप train में यात्रा करें तो sleeper AC coach second class के अंदर आपको यात्रा बिल्कुल नहीं करनी है। अगर आप ऐसा करते हैं और पकड़े जाने पर आपको फिर जुर्माना भी देना पड़ सकता है या फिर आपको train से उतारा भी जा सकता है।
नियम तोड़ने का परिणाम।
Train में ज्वलनशील पदार्थ ले जाने रेलवे अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के धारा एक सौ चौंसठ के तहत दंडनीय अपराध है। अपराधियों को तीन साल की जेल या एक हज़ार रुपये का जुर्माना हो सकता है। रेलवे के अधिनियम धारा एक सौ पैंसठ के अनुसार कानून को तोड़ने वाले व्यक्ति को भी तीन साल की जेल या एक हज़ार रुपये का जुर्माना या फिर दोनों ही चीज़ का सामना करना पड़ सकता है। मतलब एक हज़ार रुपये का जुर्माना भी देना पड़ेगा और तीन साल की उन्होंने जेल भी करनी पड़ेगी, मतलब जेल में भी जाना पड़ेगा। तो आपको जब भी train में यात्रा करनी है तो train के नियम को बिल्कुल नहीं तोड़ना है, नहीं तो आपको बहुत ही बड़ा नुकसान होने वाला है। एक जिम्मेदार यात्री के रूप में अपने और अपने साथियों की यात्रा के लिए एक सुरक्षित, सुखद और आरामदायक यात्रा करने के लिए भारतीय रेलवे द्वारा नियमों और विनियमों के बारे में जागरूक होना लोगों को करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चले ये भारतीय रेलवे के इन नियमों के बारे में। अगर नहीं पता होगा तो उनको भाई परेशानी होगी, आपकी एक शेयर से काफ़ी लोगों की हेल्प हो सकती है।
और नई नई वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन को सेलेक्ट करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम के ऊपर जरूर शेयर करें।